नमस्ते, मैं हूं Sachin Goyal और लोक कल्याण के लिए चलाए जा रहे इस कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा डायबिटीज के लिए कुछ बहुत ही सरल एक्यूप्रेशर टिप्स जो कि डायबिटीज को कंट्रोल करने में आपकी मदद करते हैं और लंबे समय में डायबिटीज को ठीक करने में भी आपकी काफी हेल्प करते हैं। सबसे पहले मेडुला ऑब्लोंगेटा यानी सिर के नीचे के बीच के हिस्से को अंगूठे से इस तरह से दबाना चाहिए। इसे तीन सेकंड तक दबा के छोड़ दीजिए और फिर दोबारा दबाइए। इस तरह पाँच से दस बार तक इसे दबाना चाहिए। इसे दिन भर में किसी भी समय किया जा सकता है। इसके बाद इसी जगह के दाईं और बाईं ओर भी अंगूठे से इसी तरह से प्रेशर देना चाहिए। अपने अंगूठे को खोपड़ी की हड्डी पर रखिए और ऊपर की ओर दबाव दीजिए। तीन तक गिनती गिनिए और फिर छोड़ दीजिए। ऐसा पांच से सात बार करना चाहिए। ठीक इसी तरह दूसरी तरफ भी करना चाहिए। इनको भी आप दिन में किसी भी समय प्रेस कर सकते हैं। अब आप अपनी मुट्ठी के इस हिस्से से कमर के बीच के हिस्से को इस तरह से दबाइए। अपनी कमर के बीच के हिस्से पर स्पाइनल कॉर्ड के साइड में मुट्ठी के इस हिस्से को इस तरह से रखिए और रीढ़ की हड्डी की तरफ इस तरह से दबाइए। एक जगह दबाकर रखिए और तीन तक गिनती गिनिए और फिर छोड़ दीजिए। इसी तरह साथ साथ दूसरी ओर भी दबाते चलिए। इन्हें आप पांच से लेकर दस बार तक दबा सकते हैं। इसके बाद कमर के नीचे के हिस्से को भी मुट्ठियों से इसी तरह से बार बार दबाइए। इन सभी पॉइंट्स को आप दिन में दो बार भी दबा सकते हैं, यानी दस बार सुबह और दस बार शाम को भी इन्हें दबा सकते हैं। हाथ के अंगूठे की सीध में कोहनी के सामने के हिस्से पर एक पॉइंट होता है। इसे आप अपने अंगूठे से लाइटली इस तरह से दबाइए। इसे तीन सेकंड तक दबा के रखिए और फिर छोड़ दीजिए। इस पॉइंट को तीन से चार बार दबाना चाहिए। इसे भी दिन में किसी भी समय दबाया जा सकता है। पेट के ऊपर के हिस्से पर जहां रिब्स खत्म होती हैं, उसके दोनों ओर पॉइंट्स होते हैं। उन्हें अपनी उंगलियों से इस तरह से दबाइए। इसे इस तरह दबाकर रखिए, तीन तक गिनती गिनिए और फिर छोड़ दीजिए। इसे बार बार तीन से पांच बार तक दबाना चाहिए। ठीक इसी तरह सेंटर में रिब्स के थोड़ा नीचे भी एक पॉइंट होता है। इसको भी अपनी दोनों हाथों की उंगलियों से इस तरह से दबाइए। इसे दबाकर रखिए और तीन तक गिनती गिनिए और फिर छोड़ दीजिए। इसे भी पांच से सात बार तक आप दबा सकते हैं। इन पॉइंट्स को अगर आप खाली पेट दबाएंगे तो बहुत अच्छा रहता है। इसके बाद घुटने के नीचे के अंदर के हिस्से को अपने अंगूठे से इस तरह से दबाना चाहिए। इसे भी दबाकर तीन तक गिनती गिनिए और फिर छोड़ दीजिए। इसे पांच से सात बार तक दबाना चाहिए। इसी तरह घुटने से नीचे बाहर की तरफ भी अंगूठे से दबाना चाहिए। इसे भी तीन से पांच बार तक दबाना चाहिए। तीन तक गिनती गिनिए और छोड़ दीजिए और तीन से पांच बार तक इसे दबाइए। ये हमारे पाचन तंत्र यानी डाइजेशन सिस्टम को बहुत अच्छा कर देता है, जिससे डायबिटीज में बहुत तेजी से फायदा मिलता है।
रोजाना लगातार ये सभी पॉइंट्स दबाते रहने से डायबिटीज में बहुत तेजी से फायदा मिलता है। ऐसे ही easy acupressure tips, health tips और हेल्थ फैक्ट्स देखते रहने के लिए आज ही मुझे सब्सक्राइब कीजिए।